आज हम बाल विकास का अर्थ, परिभाषा, सिद्धांत एवं विशेषताएँ तथा बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करेंगे। बाल विकास एक परिचय। जन्म के समय मानव शिशु एक जीवित प्राणी मात्र होता है और हर प्रकार से असहाय, अबोध, असामाजिक, नैतिकता से अनभिज्ञ तथा अति सीमित बुद्धि वाला तीन चार किलोग्राम वज़न वाला जीवित प्राणी होता है। यही जीवित प्राणी क्रमशः खेलने, कूदने तथा विद्यालय जाने वाला बालक, अत्यधिक क्रियाशील किशोर, विभिन्न व्यवसाय को अपनाने वाला वयस्क तथा पुनः दुर्बल परंतु अत्यधिक अनुभवी वृद्ध का रूप ग्रहण करता है। ये सभी परिवर्तन एक निश्चित एवं व्यवस्थित प्रक्रिया के माध्यम से संपन्न होते हैं। परिवर्तनों की इस प्रक्रिया को ही विकास अर्थात डेवलपमेंट कहते हैं। विकास का अर्थ, विकास एक जटिल प्रक्रिया है। सामान्य रूप से विकास, वृद्धि, परिपक्वता, पोषण आदि अवधारणाओं को प्रायः मिले जुले अर्थों में प्रयोग किया जाता है, परंतु वास्तविकता यह है कि इन सब में कुछ न कुछ अंतर अवश्य होता है। विकास और जटिल प्रक्रिया है जिनके परिणाम स्वरूप बालक या व्यक्ति की अंतर्निहित शक्तियाँ एवं गुण प्रस्फुटित होते हैं। विकास के लिए विभिन्न कारक जिम्मेदार होते हैं जो कि विकास की प्रक्रिया का संचालन करते हैं। विकास की प्रक्रिया को सर्वाधिक प्रभावित करने वाले दो कारक होते हैं। ये कारक हैं वंशानुक्रमण या आनुवंशिकता हेरिडिटी तथा पर्यावरण। ये दो कारक अत्यधिक प्रभावित करते हैं बालक के विकास को। यह ध्यानपूर्वक देखा जाए तो कहा जा सकता है कि मौलिक रूप से विकास एक प्रकार से प्रक्रिया परिवर्तन की ही प्रक्रिया है। यह प्रक्रिया मुख्य रूप से दो तत्वों से परिचालित होती है। ये तत्व हैं परिपक्वता तथा पोषण। विकास की प्रक्रिया जीवन भर किसी न किसी रूप से चलती रहती है। विकास की प्रक्रिया का अर्थ हर्लॉक ने इन शब्दों में प्रस्तुत किया है। विकास का अर्थ परिवर्तन की उस उन्नतशील श्रृंखला से है जो परिपक्वता के एक निश्चित लक्ष्य की ओर अग्रसर होती है। इस प्रकार स्पष्ट है कि विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में कुछ न कुछ परिवर्तन अवश्य होते हैं। हर्लॉक के अनुसार विकास का अर्थ परिवर्तन की उस उन्नतशील श्रृंखला से जो परिपक्वता के एक निश्चित लक्ष्य की ओर अग्रसर होती है। मुनरो के अनुसार परिवर्तन श्रृंखला की वह व्यवस्था है जिसमें बालक भ्रूणावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक गुजरता है, विकास के नाम से जानी जाती है। ड्रेवर के अनुसार विकास वह दशा है जो प्रगतिशील परिवर्तन के रूप में प्राणी में सतत रूप से व्यक्त होती है।
यह प्रगतिशील परिवर्तन किसी प्राणी में भ्रूणावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक होता है। अगला टॉपिक आता है विकास के सिद्धांत या नियम। विकास के मुख्य सिद्धांतों अथवा नियमों का सामान्य परिचय निम्नलिखित है। नंबर एक, निरंतर विकास का सिद्धांत। विकास की प्रक्रिया तब तक निरंतर होती रहती है जब तक शिशु परिपक्व नहीं हो जाता। यह प्रक्रिया कभी मंद होती है तो कभी तीव्र, लेकिन निरंतर चलती रहती है। नंबर दो, विकास क्रम का सिद्धांत। बालक का विकास एक विशेष क्रम से होता है। उदाहरण के लिए गति विकास में सबसे पहले वह बैठना, फिर खड़ी होना, उसके बाद चलना सीखता है। नंबर तीन, समान प्रतिमान का सिद्धांत। प्राणी जगत में प्रत्येक जीव जाति का एक पूर्व निर्धारित समान विकास का नियम है। प्रत्येक मानव, चाहे वह भारत में, इंग्लैंड में अथवा अफ्रीका में उत्पन्न हुआ हो, के विकास का क्रम समान होगा। नंबर चौथा, सरलता से जटिलता की ओर सिद्धांत। बालक के विकास का यह भी एक सिद्धांत है कि पहले उनमें सामान्य एवं सरल सामाजिक एवं मानसिक क्रियाओं का विकास होता है तथा विशेष क्रियाओं के बाद क्रियाओं के बाद में इसी प्रकार अंगों में भी पहले स्थूल अंगों का और फिर छोटे अंगों का, जैसे पैर और हाथ की उंगलियों आदि का विकास बाद में होता है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत। प्रत्येक व्यक्ति का शारीरिक एवं मानसिक विकास अपने शारीरिक एवं मानसिक गुणों के अनुसार होता है। इसलिए समान आयु के बालक तथा बालिका में विकास से संबंधित व्यक्तिगत विभिन्नताएँ दिखाई देती हैं। नंबर छः, विकास की भिन्न गति का सिद्धांत। शरीर के सभी भागों का विकास एक साथ और एक गति से नहीं होता है और ना ही मानसिक विकास समान रूप से होता है। यह काफी सीमा तक व्यक्तिगत विभिन्नता पर निर्भर होता है। नंबर सात है सह संबंध का सिद्धांत। शरीर के विभिन्न अंगों के विकास की गति भिन्न होने पर भी उनमें सह संबंध होता है और वे एक दूसरे पर अपना प्रभाव डालते हैं। शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक तथा सामाजिक सभी पक्षों के विकास में परस्पर एक संबंध होता है। विकास की प्रमुख विशेषताएँ। विकास की मुख्य विशेषताएँ निम्नलिखित हैं। नंबर एक, समानता। विकास की प्रक्रिया में समानता का गुण पाया जाता है। इस तथ्य को हम मानव शिशु में होने वाले विकास के उदाहरण द्वारा स्पष्ट कर सकते हैं। प्रत्येक मानव शिशु जन्म के उपरांत समान रूप से विभिन्न अवस्थाओं से गुजरकर प्रौढ़ व्यक्ति के रूप में विकसित होता है। ऐसा कभी नहीं देखा गया कि कोई मानव शिशु विकसित होकर किसी पशु के रूप में सामने आया हो।
नंबर दो, कुछ पक्षों में भिन्नता। यद्यपि विकास क्रम में शारीरिक अवयवों का विकास तो सब विशेषों में समान ढंग से होता है और इसलिए वे बड़े होकर मनुष्य बनते हैं, लेकिन उनके व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं में विभिन्नता होती है। उनका मानसिक, भावनात्मक, सामाजिक एवं बौद्धिक विकास भिन्न भिन्न रूपों में होता है। यह भी विकास की एक विशेषता है। नंबर तीन, आयु से संबंधित। विकास आयु के अनुसार ही होता है। सामान्यतः व्यक्तियों में आयु के अनुपात में ही विकास होता है, जिसे सामान्य विकास कहते हैं। लेकिन जब कुछ लोगों का विकास आयु के अनुसार कम होता है तो इसे मंद विकास कहते हैं, और तथा जब कुछ लोगों में आयु से आगे का विकास प्राप्त कर लेते हैं तो इसे तीव्र विकास कहते हैं। नंबर चार, निरंतरता। विकास की प्रक्रिया की एक उल्लेखनीय विशेषता यह है कि यह प्रक्रिया किसी न किसी रूप में निरंतर चलती रहती है। इस पर देश एवं काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। नंबर पाँच है संगठित प्रक्रिया। विकास एक संगठित प्रक्रिया है, क्योंकि इसका संबंध केवल शारीरिक विकास से नहीं है। इसमें मानसिक, संवेगात्मक, नैतिक और सौंदर्यता सौंदर्यात्मक सौंदर्यतात्मक विकास तथा सामाजिक विकास भी सम्मिलित हैं। विकास की प्रक्रिया व्यक्ति के समुचित विकास से संबंधित है और इसे किसी एक आयु सीमा में नहीं बांधा जा सकता। विकास को प्रभावित करने वाले कारक। विकास की प्रक्रिया एक जटिल एवं बहुपक्षीय प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले मुख्य कारक निम्नलिखित हैं। नंबर एक, एंडोक्राइन ग्लैंड्स या अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। मानव शरीर में विभिन्न अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होती हैं, जैसे पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि आदि। इन ग्रंथियों की सक्रियता भी व्यक्ति के विकास की प्रक्रिया को भिन्न भिन्न रूप से प्रभावित करते हैं। ग्रंथियों की असामान्य सक्रियता व्यक्ति की विकास को असामान्य बना देती है, जैसे थायराइड ग्रंथि के कम स्राव होने से मंदबुद्धि और अधिक स्राव होने से अतिकायता हो जाती है। नंबर दो, बुद्धि। विकास की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाला एक मुख्य कारक बुद्धि है। कम बुद्धि के बालक का विकास धीमी गति से और इसके विपरीत तीव्र बुद्धि के बालक का विकास तीव्र गति से होता है। नंबर तीसरा है यौन विभिन्नता। विकास के विभिन्न पक्षों का विकास के विभिन्न पक्षों का संबंध यौन भिन्नता से भी है। विभिन्न मनोवैज्ञानिक अध्ययनों द्वारा सिद्ध हो चुका है कि लड़कियाँ शारीरिक रूप से लड़कों की अपेक्षा जल्दी विकसित होती हैं। लड़कियाँ अपेक्षाकृत रूप से शीघ्र परिपक्वता प्राप्त करती हैं। कुछ अन्य पक्षों में लड़कों का विकास लड़कियों की तुलना में तीव्र होता है। नंबर चार, पोषण। आहार में पोषक तत्वों का अभाव निश्चित रूप से बालक की विकास को अत्यधिक प्रभावित करता है तथा वह शारीरिक एवं मानसिक दृष्टि से संतुलित ढंग से विकसित नहीं हो पाता है यदि उसे आहार अच्छे ढंग से न मिले। उचित पोषण की दशा में बालक का शारीरिक, मानसिक एवं संवेदा संवेगात्मक विकास यानी इमोशनल डेवलपमेंट सुचारू रूप से होता है।
अगला कारक है वातावरण। व्यक्ति का विकास सदैव पारिवारिक एवं सामाजिक वातावरण में होता है। पारिवारिक इन्वायरमेंट में घर के में बच्चों की संख्या, शिक्षा का स्तर, पारिवारिक संबंध, बच्चों का जन्म क्रम आदि कारक व्यक्ति के विकास को प्रभावित करते हैं। इसी प्रकार सामाजिक वातावरण भी अनेक प्रकार से व्यक्ति के विकास को प्रभावित करता है। अनुकूल सामाजिक वातावरण में व्यक्ति का विकास सामान्य रहता है, जबकि प्रतिकूल सामाजिक वातावरण में व्यक्ति का विकास भी असामान्य हो जाता है। नंबर छः, अस्वस्थता एवं रोग आदि। रोग, चोट तथा आघात बालक के विकास को अवरुद्ध कर देते हैं। सामान्य स्वास्थ्य होने पर विकास की प्रक्रिया भी सामान्य चलती रहती है। नंबर सात है प्रजातिगण एवं संस्कृति। प्रजाति कारक भी व्यक्ति के विकास को में सहायक होते हैं। श्वेत प्रजाति के व्यक्तियों का विकास अश्वेत प्रजाति के व्यक्तियों से भिन्न होता है। कुछ कुछ प्रजातियों में शारीरिक विकास शीघ्र होता है। इसके साथ ही सांस्कृतिक विकास में भी भिन्नता पाई जाती है। एक अत्यंत महत्वपूर्ण कारक है परिवार। घर का वातावरण, सदस्यों का पारस्परिक व्यवहार, सभ्यता तथा आचार विचार भी बालक के विकास को प्रभावित करते हैं। नंबर नौ, परिपक्वता। आयु बढ़ने के साथ साथ व्यक्ति के शरीर में अंगों तथा कार्य क्षमता में वृद्धि होती है, इसी को परिपक्वता कहते हैं। व्यक्ति का विकास काफी कुछ इसी तत्व पर निर्भर रहता है। वृद्धि एवं विकास में अंतर। नंबर एक, वृद्धि का अर्थ शारीरिक अंगों का विस्तार है जो एकांगी है, न जबकि विकास बहुमुखी या सर्वांगीण रूप में होता है। नंबर दो, वृद्धि शारीरिक तथा मानसिक परिपक्वता लाती है जो जन्मजात गुणों पर आधारित है, जबकि विकास शारीरिक मानसिक गुणों में ही परिवर्तन नहीं लाता वरन संवेगात्मक, सामाजिक तथा अन्य प्रगतिशील गुणात्मक परिवर्तन भी लाता है। ये परिवर्तन वातावरण से भी प्रभावित होते हैं। नंबर तीन, वृद्धि प्रौढ़ावस्था के आने पर रुक जाती है, जबकि विकास की प्रक्रिया जीवन पर्यंत चलती रहती है। नंबर चार, वृद्धि किसी एक पक्ष को प्रकट करती है, विकास सर्वांगीण परिवर्तन का योग होता है। नंबर पाँच, वृद्धि व्यक्ति व्यक्तिगत भिन्नता पर आधारित है और विकास में समानता होती है। नंबर छः, वृद्धि का मापन एवं मूल्यांकन किया जा सकता है। जैसे एक बच्चा है, छोटा होता है, जब वो बढ़ते जाता है तो हम उसकी लंबाई को माप सकते हैं, जबकि विकास का जबकि विकास का स्पष्ट मापन एवं मूल्यांकन संभव नहीं है। धन्यवाद। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।